Hey guys, welcome back to Kajal's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं kids tiffin recipe day seven है। बच्चों को tiffin में क्या दे जो हेल्दी भी और टेस्टी भी और बनाने में टाइम भी बहुत ही कम लगे। तो आज मैं आपके लेकर आई हूँ dosa pizza cups ki recipe जो बहुत ही बनाने में आसान है और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। बच्चे जो है tiffin चट करके आएंगे, इतने डिलीशियस बनते हैं। तो चलो हम रेसिपी की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ हम एक बॉल लेंगे, इसमें हम ऐड करेंगे इडली राइस। आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं, दो कप लेने हैं। उड़द दाल डाल देंगे इसमें वन बाई फोर कप। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जो है वन टेबल स्पून मेथी दाना लेना है। अभी हम इसे जो है अच्छे से वॉश कर लेंगे। दो से तीन बार हमें इसे अच्छे से धो लेना है। अभी हम यहाँ पे इसे जो है दो से तीन बार हमने इसे वॉश कर लिया है। अभी हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे कवर कर देंगे। हमने इसे कवर करके चार से पाँच घंटे के लिए साइड पे रख देना है। हमारे यहाँ पे चार से पाँच घंटे हो चुके हैं और ये देखो अच्छे से फूल जाते हैं चावल, दाल और मेथी दाना। अभी हम ग्राइंडर जार लेंगे और इसमें इस तरह से मिक्सचर को डाल देंगे। पानी हमें इसमें नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा पानी जब हम इसे ग्राइंड करने लगेंगे ना, बस इतना सा पानी डाल के इसे हमने जो है ब्लेंड कर लेना है। ये देखो मिक्सचर रेडी हो गया है, इसमें हम डाल देंगे और बाकी सारा मिक्सचर भी हम इस तरह से जो है ब्लेंड कर लेंगे। अभी हमें इसे अच्छे से जो है मिक्स कर लेना है। अभी आप जो है इस मिक्सचर से सिर्फ ये नहीं कि dosa pizza cups बना सकते हैं, आप इसे अप्पे बनाइए, उत्पम बनाइए, आप इसे डोसा बना सकते हैं, इडली बना सकते हैं। अभी हमने इसे कवर कर देना है। कवर करके सात से आठ घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट भी कवर कर सकते हैं। ये देखो बिल्कुल अच्छे से फर्मेट हो जाता है। इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया था, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर, नमक, कुछ भी ऐड नहीं करना है, बस इसे कवर करके साइड पे रख देना है। मिक्सचर रेडी हो चुका है। थोड़ा सा मिक्सचर हम ले लेंगे इसमें से। और अभी हमने क्या करना है, ये मिक्सचर जो है बहुत थिक है तो हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, क्योंकि जब हम dosa pizza cups बनाते हैं ना, उसके लिए हमें जो है थिक मिक्सचर नहीं चाहिए है, थोड़ा सा इस तरह का मिक्सचर हमें रेडी करना है। देखो मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरह का मिक्सचर होना चाहिए। देखो ना ज़्यादा बहुत गाढ़ा है ना ज़्यादा बहुत पतला है, इस तरह का मिक्सचर हमने रेडी कर लेना है। मिक्सचर रेडी हो चुका है। और अभी हम यहाँ पे लेंगे चॉपर ले लेना है, इसमें एक प्याज, थोड़ी सी शिमला मिर्च और आधा टमाटर डाल देना है और इसे हमने चॉप कर लेना है बिल्कुल बारीक बारीक। आप चाहे तो हाथ से भी बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर सकते हैं। और बच्चों को जो सब्जियां पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। स्वीट कॉर्न अच्छे लगते हैं तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखो कुछ इस तरह से बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लेना है हमने वेजेस को। अभी हम यहाँ पे एक बॉल लेंगे, इसमें वेजिटेबल्स को हमने डाल देना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून। अगर नहीं है तो आप इसी जगह जो है टोमेटो सॉस भी ऐड कर सकते हैं। तो हमने इसमें डाल देना है। टोमेटो सॉस डाल के थोड़ा ऑरिगानो डाल देना अगर हो तो, नहीं तो सिर्फ टोमेटो सॉस से भी जो है काम चल सकता है। जिस तरह से हम dosa pizza cups बना रहे हैं तो पिज़्ज़ा पास्ता सॉस जो है ज़रूरी है। अगर नहीं है तो आप टोमेटो सॉस ऐड कर दीजिए, उससे भी बहुत ही टेस्टी बनेंगे। अच्छे से मिक्सचर हमारा जो है ये देखो रेडी हो चुका है और मटेरियल भी हमारा रेडी है। अभी हमने यहाँ पे क्या लेनी है, चीज़ क्यूब लेनी है।
चीज़ क्यूब नहीं है तो आप प्रोसेस चीज़ ले सकते हैं, मोज़रेला चीज़ ले सकते हैं, अगर चीज़ स्लाइस पड़ी है तो आप वो भी ले सकते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे क्या करना है, मैंने चीज़ क्यूब ली है, सिर्फ एक ही चीज़ चीज़ क्यूब चाहिए है, आसानी से मिल जाती है। तो हमने यहाँ पे क्या करने हैं, इसके पीसेस कर लेने हैं। इस तरह से मैं इसे जो है बिल्कुल बारीक बारीक काट रही हूँ। ये देखो, आप इसके जितने पीसेस रखना चाहें रख सकते हैं। हमने यहाँ पे चीज़ क्यूब के पीसेस कर लिए हैं। अभी हमने अप्पे पैन को गर्म होने के लिए रख देना है। अप्पे पैन हमारा गर्म है, इस पर कोई घी नहीं लगाना, कुछ भी नहीं छिड़कना, सिर्फ अच्छे से बिल्कुल अच्छे से वॉश होना चाहिए और गर्म होना चाहिए। मिक्सचर इसमें डालना है कुछ इस तरह से। ये देखो, हमें इसे स्पून लेकर कुछ इस तरह का इसे कप की शेप दे देनी है और इस तरह से हमने पूरा का पूरा अप्पे पैन रेडी कर लेना है। बहुत ही आसानी से हो जाता है। अगर नहीं इसमें मिक्सचर को इस तरह से हो रहा तो आप इसे अप्पे पैन को अच्छे से एक बार वॉश कर लेना, फिर बिल्कुल परफेक्ट जो है हो जाएगा। जैसे कि मैंने कहा है, इसमें घी ऑयल कुछ भी नहीं लगाना है, बस इस तरह से हमने कप की शेप दे देनी है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे वेजेस। वेजेस वाला मिक्सचर जो इसमें डाल देना है, थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें डाल देंगे। और नहीं ट्राई किए हैं तो ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बच्चे जो है एक टाइम पे बारह के बारह खाएंगे, ये मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, क्योंकि बनाने में भी बहुत आसान है और बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाले हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे चीज़। इस तरह से हमने चीज़ डाल देना है। चीज़ स्लाइस है तो बिल्कुल बारीक बारीक करके इसमें ऊपर की ओर लगा देनी है। इस तरह से हम इसे लगा देंगे। अभी हम इसे कवर कर देंगे। कवर हमें इसे लो फ्लेम पर रखना है और तब तक इसे पकाना है जब तक कि हमारा चीज़ ना अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता, तक तब तक हम इसे अच्छे से पकाएंगे। ये देखो चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। देखो कितने टेस्टी लग रहे हैं ना खाने में। हंड्रेड परसेंट गारंटी है आपके बच्चों को ज़रूर पसंद आएंगे, क्योंकि बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आप इसे बच्चों को स्नैक्स में दे सकते हैं, जैसे बच्चों का लंच ब्रेक भी होता है, स्नैक्स ब्रेक भी, तो स्नैक्स ब्रेक में आप उसे जो है dosa Pizza Cups दे सकते हैं। तो हमारे यहाँ पे Dosa Pizza Cups बनकर बिल्कुल तैयार हैं, है ना, बनाने में बहुत ही आसान। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching. Thank you.